नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel JARDHARI CLASSES में। दोस्तों, उत्तराखंड लोक सेवा आयोग यानी यूकेपीएससी की ओर से यहाँ पे एक लेटेस्ट विज्ञप्ति जारी कर दी गई है आज। यहाँ पे आप देख सकते हो दिनांक 3 अगस्त 2021। तो आज यहाँ पे उत्तराखंड लोक सेवा आयोग यानी यूकेपीएससी की ओर से ये लेटेस्ट विज्ञप्ति जारी कर दी गई है। तो जानेंगे इस वीडियो में इस विज्ञप्ति में टोटल पदों के बारे में और टोटल यानी कुल मिला के शैक्षिक अर्हता क्या है, एलिजिबिलिटी क्या है और एग्जाम पैटर्न और, और जो महत्वपूर्ण जानकारी है वो सारी हम इस वीडियो में यहाँ पे कवर करेंगे। तो देख सकते हो आप यहाँ पे विज्ञापन प्रकाशन की तिथि है 3 अगस्त 2021। ऑनलाइन आवेदन पत्र भरने की जो अंतिम तिथि है वो है 23 अगस्त 2021 और आवेदन शुल्क जमा करने की तिथि है 23 अगस्त। तो आज यहाँ पे विज्ञप्ति जारी की गई है और आज से आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो। अब देखते हैं कौन कौन यहाँ पे एलिजिबल होंगे, लेकिन उससे पहले जान लेते हैं यहाँ पे कि कुल जो रिक्तियों की संख्या यानी कुल पद कितने हैं। तो कुल पद है यहाँ पे 63 और यहाँ पे आप कैटेगरी वाइज देख सकते हो किस कैटेगरी में कितने पद हैं, लेकिन कुल पद यहाँ पे जो है वो है 63 और रिक्तियों की संख्या यहाँ पे घटाई या बढ़ाई भी जा सकती है। अब देख लेते हैं यहाँ पे, देखो लेवल 7 की ये पोस्ट है, काफ़ी अच्छी ये पोस्ट है और वेतनमान आप देख सकते हो 44,900 से लेकर 1,42,400। तो ये एक अच्छी पोस्ट है और वेतनमान आप यहाँ पे देख सकते हो लेवल 7। अब देखो पद का नाम यहाँ पे ये है सहायक अभियोजन अधिकारी, ठीक है, पद का नाम है सहायक अभियोजन अधिकारी, जिसमें कुल 63 पदों पर यूकेपीएससी यानी उत्तराखंड लोक सेवा आयोग की तरफ से विज्ञप्ति जारी की गई है आज। अब देखो शैक्षिक अर्हता यहाँ पे देख लेते हैं, एलिजिबिलिटी देख लेते हैं यहाँ पे। तो किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से विधि स्नातक यानी जिन्होंने लॉ से ग्रेजुएट कर रखा है, विधि स्नातक जो अभ्यर्थी हैं लॉ से जिनका ग्रेजुएट हो रखा है, वही अभ्यर्थी इस फॉर्म को यहाँ पे भर सकते हैं। अब देखो यहाँ पे अधिमानी अर्हता बताया गया है कि अन्य बातों के समान होने पर ऐसे अभ्यर्थियों को सीधी भर्ती के मामले में अधिमान दिया जाएगा। प्रादेशिक सेना में 2 वर्ष की न्यूनतम अवधि हो और साथ साथ एनसीसी का बी प्रमाण पत्र प्राप्त हो, यानी किसी के जैसे होता है ना कि समान एलिजिबिलिटी हो गई, एलिजिबिलिटी हो गई तो उसके बाद जिनके पास ये होंगे उनको यहाँ पे अधिमान यानी मौका दिया जाएगा। लेकिन जो मिनिमम यहाँ पे जो एलिजिबिलिटी मांगी गई है वो लॉ में ग्रेजुएट यानी विधि स्नातक यहाँ पे मांगा गया है। अगर हम एज लिमिट की बात करें, आयु सीमा की बात करें, तो आयु सीमा यहाँ पे न्यूनतम है 21 वर्ष और अधिकतम है यहाँ पे 42 वर्ष। तो 21 से 42 वर्ष के बीच यहाँ पे होनी चाहिए आयु सीमा। और यहाँ पे आप देख सकते हो आयु गणना की जो निश्चायक तिथि है वो है 1 जुलाई 2021। तो 1 जुलाई 2021 को आपको गणना करनी है कि आपकी आयु कितनी है। तो न्यूनतम होनी चाहिए 21, 21 से कम नहीं होनी चाहिए और अधिकतम होनी चाहिए 42, तो 42 से अधिक नहीं होनी चाहिए। तो 21 से 42 वर्ष के बीच जिन अभ्यर्थियों की आयु है वो इस फॉर्म को यहाँ पे भर सकते हैं। तो अभ्यर्थी की आयु 1 जुलाई 2021 को 21 वर्ष होनी चाहिए, यानी 21 वर्ष से कम नहीं होनी चाहिए, 21 वर्ष से अधिक होनी चाहिए और 42 वर्ष से कम होनी चाहिए।
उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हो अधिकतम आयु सीमा में छूट किसको मिलेगी किसको नहीं मिलेगी। यहाँ पे जो कुल मिला के जो आरक्षण के बारे में ऊर्ध्व क्षैतिज आरक्षण ये आप यहाँ पे देख सकते हो और इसका भी पीडीएफ आपको वैसे टेलीग्राम में प्रोवाइड कर दिया जाएगा, आपको डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा टेलीग्राम का। देखो यहाँ पे शुल्क की अगर हम बात करें तो नेट बैंकिंग या डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड यानी ऑनलाइन शुल्क आप यहाँ पे जमा करोगे और ऑनलाइन आपको ये फॉर्म भरना है ऑफिशियल वेबसाइट में। आज से आप इस फॉर्म को भर सकते हो यहाँ पे। तो जो फीस है यहाँ पे जो जनरल वाले हैं उनको यहाँ पे यानी अनारक्षित हैं डेढ़ सौ रुपये उनको शुल्क पड़ेगा। प्रोसेसिंग शुल्क है छब्बीस दशमलव पचपन, कुल मिला के टोटल जो शुल्क पड़ेगा एक सौ छिहत्तर दशमलव पचपन रुपये। और ई डब्ल्यू एस वालों के लिए भी उतना ही शुल्क है यहाँ पे और ओ बी सी वालों के लिए भी उतना ही है। बाकी एस सी वालों के लिए छियासी और एस टी वालों के लिए भी आपका छियासी होगा। पूर्व सैनिक अभ्यर्थी उनके लिए एक सौ छिहत्तर है। और यहाँ पे देखो उत्तराखंड राज्य में संचालित स्वैच्छिक राजकीय गृहों में निवासरत अनाथ बच्चे हैं जो उनको यहाँ पे कोई भी शुल्क यहाँ पे नहीं पड़ेगा। और जो उत्तराखंड शारीरिक दिव्यांग है उनको यहाँ पे सिर्फ छब्बीस रुपये यहाँ पे शुल्क पड़ेगा। तो शुल्क भी यहाँ पे आप देख सकते हो कि कितना आपको यहाँ पे शुल्क देना होगा, उस हिसाब से आप अपनी फीस वहाँ पे सबमिट कर सकते हैं। अब अगर यहाँ पे एग्ज़ाम की बात करें तो एग्ज़ाम कैसा कैसा होगा, तो एग्ज़ाम यहाँ पे एक तो पहले प्री होगा यानी प्रारंभिक परीक्षा होगा और उसके बाद मेंस होगा। तो प्रारंभिक परीक्षा के यहाँ पे एग्ज़ाम सेंटर यहाँ पे होंगे। अब देखो सिलेबस क्या होगा प्रारंभिक परीक्षा का, तो ये होगा ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन यानी वस्तुनिष्ठ प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाएंगे प्रारंभिक परीक्षा में, क्योंकि जो मेंस होगा उसमें लिखित परीक्षा होगी और साथ साथ व्यक्तिगत परीक्षा यानी इंटरव्यू भी होगा। उसके बाद देखो यहाँ पे प्रारंभिक परीक्षा जो ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन होंगे उसमें सिलेबस क्या होगा, तो एक तो सामान्य अध्ययन यानी जनरल स्टडी होगी जिसमें सौ अंकों का ये पेपर होगा और सौ क्वेश्चन यहाँ पे होंगे। समय आपको डेढ़ घंटे का दिया जाएगा और सामान्य यहाँ पे कुल सामान्य अध्ययन के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। जो दूसरा यहाँ पे होगा वो होगा लॉ का, ठीक है, विधि यानी लॉ का यहाँ पे एग्जाम होगा, लॉ सब्जेक्ट होगा यहाँ पे और यहाँ पे सौ नंबर का क्वेश्चन पेपर होगा, सौ यहाँ पे क्वेश्चन होंगे और साथ साथ टाइम भी वही है। तो कुल मिला के दो सौ अंकों का यहाँ पे आपका प्री यानी प्रारंभिक परीक्षा होगी। लेकिन यहाँ पे देखो प्री सिर्फ तभी होगा जब अभ्यर्थियों की संख्या ज़्यादा होगी। यहाँ पे आप देख सकते हो परीक्षार्थियों की संख्या अधिक होने पर आयोग द्वारा प्रारंभिक यानी स्क्रीनिंग परीक्षा आयोजित की जाएगी। मुख्य परीक्षा में प्रवेश के लिए अर्हता प्राप्त करने वाले अभ्यर्थी द्वारा प्रारंभिक परीक्षा में प्राप्त किए गए अंकों का अंतिम योग्यता क्रम का निर्धारण करने के लिए मुख्य परीक्षा के प्राप्तांकों के साथ नहीं जोड़ा जाएगा। तो दो चीज़ें यहाँ पे निकल के आ रही है। एक तो ये है कि जो प्री एग्जाम होगा, प्री एग्जाम सिर्फ तभी होगा जब यहाँ पे जो आवेदन करेंगे अभ्यर्थी उनकी संख्या ज़्यादा होगी। अगर संख्या कम हुई तो सीधे डायरेक्ट आपका मेंस होगा। अगर यहाँ पे प्री होता है, यहाँ पे आवेदन करने वालों की संख्या ज़्यादा होती है, फिर आपका क्या होगा, यहाँ पे पहले प्री होगा और जब प्री आपका एग्जाम हो जाएगा उसकी भी मेरिट बनेंगी, तो जिनका मेरिट में नाम आएगा उसके बाद वो मेंस देंगे। लेकिन मेंस में यहाँ पे प्री का जो आपका स्कोर है, प्री के जो आपके नंबर है वो यहाँ पे मेंस में नहीं जुड़ेंगे। वहाँ पे फिर, फिर जो आपकी मेरिट बनेगी वो मेंस के आधार पर ही बनाई जाएगी। अब देखो यहाँ पे मुख्य परीक्षा जो लिखित परीक्षा होगी उसका यहाँ पे सिलेबस आप देख सकते हो, एग्जाम पैटर्न, सामान्य अध्ययन पूछ जाएगी सौ अंकों की, ठीक है। उसके बाद जनरल हिंदी भी पूछ जाएगी सौ अंकों की। उसके बाद लॉ, यहाँ पे क्रिमिनल लॉ, यहाँ पे ये सब्जेक्ट है लॉ वन, सौ अंकों का, ठीक है। और एविडेंस एक्ट जो लॉ टू सब्जेक्ट है इसका भी सौ अंकों का यहाँ पे क्वेश्चन पेपर हो होगा यहाँ पे। उसके बाद यहाँ पे आप जैसे कुल अंक, कुल मिला के जो यहाँ पे मुख्य परीक्षा है, मेंस एग्जाम है, उसमें टोटल जो कुल अंक होंगे चार सौ अंकों का ये क्वेश्चन पेपर बनेगा मेंस में। तो आपको ध्यान रखना मेंस आपका पहले भी हो सकता है, अगर यहाँ पे जो आवेदन करता है, जो आवेदन करेंगे अभ्यर्थी, अगर उनकी संख्या कम हुई तो मेंस में यहाँ पे डायरेक्ट आपका मेंस भी हो सकता है, नहीं तो आपको पहले प्री यहाँ पे देना होगा। उसके बाद मेंस के बाद होगा साक्षात्कार यानी इंटरव्यू। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मुख्य परीक्षा यानी लिखित में आयोग द्वारा निर्धारित न्यूनतम अर्ह अंक प्राप्त करने वाले अभ्यर्थियों को ही मेरिट के आधार पर व्यक्तित्व परीक्षा यानी साक्षात्कार के लिए आहूत किया जाएगा। मुख्य परीक्षा में प्रश्नों का उत्तर सामान्य हिंदी के प्रश्न पत्र को छोड़कर हिंदी अथवा अंग्रेजी में दिया जाएगा। तो जो मेंस एग्जाम होगा उसमें जो सामान्य हिंदी का क्वेश्चन पेपर है जो कि सौ नंबर का यहाँ पे जनरल हिंदी दे रखी है वो तो हिंदी में होगा, बाकी आपका जनरल स्टडीज़ और लॉ के जो सब्जेक्ट हैं इसको आप इंग्लिश या हिंदी दोनों में आप यहाँ पे दे सकते हो, वो आपकी चॉइस में डिपेंड करता है। अब जो यहाँ पे व्यक्तिगत परीक्षा यानी जो इंटरव्यू होगा पचास अंक का यहाँ पे साक्षात्कार होगा और यहाँ पे देखो अभ्यर्थी को साक्षात्कार परीक्षा में सम्मिलित होना आवश्यक होगा और मुख्य परीक्षा का कुल योग कितना होगा फिर चार सौ पचास होगा। यानी मेंस एग्जाम में यहाँ पे दो एग्जाम हो रहे हैं, एक तो आपका लिखित परीक्षा हो रही है और एक आपका साक्षात्कार यानी इंटरव्यू होगा। तो लिखित परीक्षा होगी चार सौ मार्क्स की और साक्षात्कार यहाँ पे पचास मार्क्स का, यानी टोटल चार सौ पचास मार्क्स से आपके बाद में क्या बनेगी, मेरिट बनेगी। प्री का एग्जाम इसमें नहीं जोड़ा जाएगा। उसके बाद जो सहायक अभियोजन अधिकारी जिसकी ये पोस्ट है इसका यहाँ पर सिलेबस आप यहाँ पर देख सकते हो, ये आपको डायरेक्ट दिया जाएगा किसमें, टेलीग्राम में। तो टेलीग्राम में अगर आप लोग सभी जुड़े हो, ये देखो जनरल हिंदी का सिलेबस है तो सभी यहाँ पर सिलेबस दिया गया है। तो अगर टेलीग्राम में आप जुड़े हुए हैं तो टेलीग्राम में आप इस पीडीएफ को ले सकते हैं। अगर नहीं जुड़े हुए तो डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा टेलीग्राम का लिंक, वहाँ से आप इस पीडीएफ फाइल को डाउनलोड कर सकते हैं। आप टेलीग्राम में जुड़ सकते हो हमारे पास और वहाँ पे आपको पूरा ये दिया जाएगा। यहाँ से आप देख सकते हो सिलेबस पूरा यहाँ पर सिलेबस यहाँ पे दिया गया है, लॉ का भी सिलेबस है और यहाँ पे पूरा का पूरा सिलेबस आपको देखने को मिल जाएगा। दोस्तों तो ये थी यहाँ पे यूकेपीएससी यानी उत्तराखंड लोक सेवा आयोग हरिद्वार की तरफ से लेटेस्ट विज्ञप्ति। सहायक अभियोजन अधिकारी के टोटल तिरसठ पदों पर यह विज्ञप्ति जारी की गई थी और जो लॉ अभ्यर्थी है यानी जिनका लॉ से ग्रेजुएट है, विधि ग्रेजुएट है, जो विधि से स्नातक है, वो इस पोस्ट को यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों जो भी इसके लिए यहाँ पे एलिजिबल है वो इसको ज़रूर अप्लाई कीजिएगा और आज से आप तीन अगस्त से आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। तो आशा करते हैं दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई। वीडियो पसंद आई वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और ऐसी लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए अगर चैनल में पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।